नमस्कार किसान भाई किसान भाई, आज की इस वीडियो में बताता हूँ एक डायग्राम के द्वारा कि kitne hp ki motor आपको यूज करनी चाहिए अपने हिसाब से। दोस्तों, या तो नॉर्मली दो जगह यूज होती है motor, एक घर के लिए और दूसरा एग्रीकल्चर के लिए, खेती के लिए। अब घर के लिए दोस्तों आपको पता ही होगा अभी एक एचपी या दो एचपी की motor यूज की जाती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसमें ऐसा है जितने गहराई ज़्यादा है उतने स्टेज का पंप यूज कर लीजिए। इसमें जो पंप यूज किया जाता है घर के लिए, जो एक एचपी दो एचपी की motor होती है, इसमें जो पंप यूज होता है वो एसएस का होता है, जो ये वाला पंप है। ये जो पंप दे रहा है ये एसएस पंप है, ये कास्टिंग पंप है। कास्टिंग और एसएस दोनों खेती के लिए होते हैं, बट जो घरेलू यूज होती है एक एचपी दो एचपी की motor, उसमें एसएस का पंप ही यूज किया जाता है। इसमें एक या दो एचपी की ही यूज करते हैं motor ज़्यादा है। नॉर्मली छोटा घर है, थोड़े बहुत लोग हैं, हाँ जैसे मतलब आराम से भाई कह सकते हैं भाई चार पाँच एक घर के लिए अपने को पानी चाहिए तो एक एचपी यूज कर लीजिए। मान लीजिए कोई बिल्डिंग या हॉस्पिटल वगैरह जैसे सिस्टम में भी थोड़ा पानी हैवी यूज होता है तो दो एचपी यूज कर लीजिए, तो ऐसा है। अब बात करते हैं कि एग्रीकल्चर, खेती के लिए मोस्टली पंप बहुत ही ज़्यादा बड़ी लिस्ट है, कौन सा पंप लें। पंप भी दो तरह के होते हैं, मो, मोटर्स के अंदर ही मॉडल होता है V four, V six, V eight. अब कौन सी motor लें, पंप भी अलग अलग है, जैसे ये एस एस है, ये कास्टिंग है, ये एस एस है, तो कौन सा कितनी गहराई पे यूज़ करना है, kitne hp ki motor यूज़ करनी है, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो खेती के लिए अगर बात करें, अगर नॉर्मल खेती की बात करें, हमने दस एक बीघा ज़मीन भी है, दस बीघा या आठ बीघा, आठ बीघा से ऊपर ज़मीन है, तो नॉर्मल कम से कम भी हमें साढ़े सात एचपी की motor यूज करनी है। रीज़न क्या है, अगर हम खुला पानी चला रहे हैं, चाहे फुहारे से चला रहे हैं, तो साढ़े सात एचपी की motor एक मीडियम रेंज के अंदर आती है। अगर बात करें पाँच एचपी तो ये काफ़ी छोटी motor हो जाती है, उसमें आपको पानी ना के बराबर बहुत ही कम मिलेगा। हाँ, अगर आपकी एक या दो बीघा ज़मीन है, जैसे कि एक दो बीघा ज़मीन है, तीन बीघा ज़मीन है, तो पाँच एचपी यूज कर लीजिए। कम से कम अगर छः सात आठ बीघा से ऊपर ज़मीन है तो आपको कम से कम भी सात एचपी motor यूज करनी है। अब आप सोचेंगे कि कितनी गहराई के लिए कितनी एचपी की motor लें। दोस्तों ये ज़रूरी डिपेंड करता है कि आपको पानी कितना चाहिए, ये एचपी उस पर डिपेंड करता है। गहराई के लिए पंप यूज होता है। गहराई में जैसे मान लीजिए अगर आपकी सौ फुट गहराई है तो आप कास्टिंग पंप अगर यूज करेंगे तो आप तीन स्टेज का कर लीजिए। अगर आप एसएस पंप यूज कर रहे हैं, एसएस पंप कम गहराई के लिए नहीं यूज करना चाहिए, कास्टिंग ही करना चाहिए। कम ज़्यादा गहराई है, जैसे मान लीजिए आपकी 300 फीट गहराई, तो हाँ आप एसएस भी यूज कर सकते हैं। एसएस पंप आप छः स्टेज का यूज कर लीजिए अगर 300 फीट गहराई है। अगर कास्टिंग पंप यूज करना है और छः तीन सौ फीट गहराई है तो आप दस स्टेज का पंप यूज कर सकते हैं। ऐसा क्यों, मैं आपको सिंपल तरीके से बताता हूँ। जो कास्टिंग पंप होता है, कास्टिंग जो ये वाला पंप होता है, ये पचास फीट सॉरी ये तीस फीट तक पानी फेंकता है, ठीक है। और ये जो है एस एस वाला, ये 50 फीट तक पानी फेंकता है एक स्टेज। इसका स्टेज भी एक जो है इसके मुकाबले छोटा होता है, ये इससे तीन गुना बड़ा होता है। बस इसमें दोनों में एक ही दिक्कत है, आप सोच रहे होंगे ये अगर ये ज़्यादा, ये पानी ज़्यादा फेंकता है, ये पानी कम फेंकता है, ये ज़्यादा ऊंचाई तक फेंकता है, ये कम ऊंचाई तक फेंकता है। बट इसमें फ़ायदा ये ज़्यादा गहराई पर यूज़ नहीं हो सकता। तीन सौ से अगर ऊपर गहराई जाती है, तीन दो सौ अस्सी, ढाई सौ से ऊपर गहराई जाती है तो इस पंप को हम यूज़ नहीं कर सकते, हमें यही यूज़ करना पड़ा। अगर हमारे डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ या तीन सौ तक सीमित है तो हम इस पंप को यूज़ कर सकते हैं और इसमें एचपी भी आपको ज़्यादा ही रखना पड़ेगा, कम एचपी में ये नहीं चलेगा सही। साढ़े सात एच से ऊपर ही रखना पड़ेगा। जैसे आप एक दो एच motor यूज़ करते हैं, वहाँ कास्टिंग यूज़ नहीं कर सकते, वहाँ एस एस यूज़ होगा। यहाँ पर आपको साढ़े सात एच मिनिमम चाहिए। अब आप ये नॉर्मल लगा आइडिया लगा लिया, अगर आप 200 फीट गहराई है तो हाँ आप इसके छः सात स्टेज का पंप लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया पानी मिलेगा सात आठ स्टेज का, ठीक है। अगर कोई भी गहराई आप कंफ्यूजन हो रहे हैं तो उससे एक स्टेज एक्स्ट्रा रख लीजिए ताकि आपको पानी अच्छा मिलेगा। अब बात करते हैं मो, motor के मॉडल की। motor के मॉडल आते हैं अलग अलग, जैसे V four, V six, V eight. Motor model में वी थ्री से भी आते हैं, वी फोर भी आता है, वी फाइव भी आता है, वी सिक्स भी आता है, वी एट सेवन भी आता है, वी एट भी आता है और वी नाइन भी आता है। ये इतने सारे मॉडल आते हैं मोटर्स के अंदर। सॉरी ये ऊपर चला गया रिकॉर्डिंग में। वी नाइन तक मॉडल आते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारी लंबी रेंज है, पर सबसे ज़्यादा जो यूज होता है वी फोर, वी सिक्स और वी एट. इससे बड़ा भी वी एन. अब मैं आपको समझाता हूँ, ये इसकी जो व्यास है, यहाँ से यहाँ का जो motor का व्यास है, इस यही इसको मॉडल का कहते हैं। तो ये जो व्यास है ये इसका पौना तीन इंच का है तो इसे वी फोर मॉडल में आता है। ये पौने पाँच इंच का है तो ये वी सिक्स में आता है। ये पौने सात इंच का है व्यास तो ये आठ वी एट मॉडल में आता है। इसमें जो यहाँ का आउटपुट भी होगा पंप का वो भी इसका बड़ा होगा वी एट का, वी सिक्स का इससे छोटा होगा, वी फोर का उससे भी छोटा होगा। मतलब पानी उतना ही क्रॉस हो पाएगा क्योंकि motor में पावर ही उतनी है। मान लीजिए वी फोर का motor है और वी एट का पंप लगा देंगे तो ये motor उसको प्रॉपर चला ही नहीं पाएगी, घुमा नहीं पाएगी क्योंकि उसको पावर ही नहीं है इतनी। एचपी तो ये दे, ऐसा नहीं, ये द, देखा जाए तो जैसे साढ़े सात एच पी motor माने तो साढ़े सात एच पी के अंदर वी फोर मॉडल मिल जाए, साढ़े सात एच पी के अंदर वी सिक्स मॉडल मिल जाए, साढ़े सात एच पी के अंदर वी एट मॉडल मिल जाए। तो मॉडल तो आपको हर एच पी के अंदर सेम अलग अलग मिल जाएगा, बट आपको ध्यान रखना कि आपको पानी कितना चाहिए। अगर मान लीजिए आपका दस बीघा ज़मीन है तो वी सिक्स लगाइए, अगर आपकी बीस बीघा ज़मीन है तो वी एट लगाइए, अगर आपकी बिल्कुल ही कम ज़मीन है, पाँच छः बीघा है फिर और आपको पानी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, नॉर्मल पानी चाहिए तो वी फोर लगाइए। वी फोर सबसे कम पानी की रिक्वायरमेंट के लिए होता है, मीडियम रेंज के अंदर वी सिक्स सबसे बेस्ट है। इसमें एक ऑप्शन भी होता है वी सिक्स का, अगर जैसे जैसे motor बड़ी होती हो जाएगी वोल्टेज का भी उतना प्रॉब्लम रहेगी। अगर वोल्टेज प्रॉपर नहीं आती तो ये बड़ी मोटरें नहीं चल पाती। यहाँ पर इसको कम से कम साढ़े तीन सौ वोल्टेज चाहिए। चलने में ये ढाई सौ में भी चल जाएगी, पर वहाँ मोटर लोड बहुत ज़्यादा बढ़ा देगी। ये मोटर आपके तीन सौ वोल्टेज में भी चल जाएगी, चलने में ये 220 तक भी चल जाएगी, पर 220 में वोल्टेज ज़्यादा बढ़ेगी, 300 तक चल जाएगी। ये मोटर उससे भी कम वोल्टेज पे चल जाएगी। मतलब वोल्टेज का भी सिस्टम रहता है कि आपको जाना, ध्यान रहना चाहिए, और आपके एरिया में वोल्टेज की तो कमी नहीं रहती। जहाँ पर वोल्टेज की कमी रहती है और पानी भी ज़्यादा चाहिए तो वहाँ क्या करें, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ आपको वोल्टेज की दिक्कत रहती है वहाँ वी सिक्स की मोटर लगाए, वी एट का पंप लगाए। पानी ज़्यादा चाहिए पंद्रह एच पी की मोटर लगाए, पंद्रह एच पी का वी एट का पंप लगाए। अब आप सोच रहे हैं ये इसके ऊपर कैसे फिट हो, ये इसके ऊपर फिट हो जाए, सेम ही कंपनी का लेना, बस यही बात ध्यान कंपनी की बात करूँ, कौन कौन सी कंपनी बाय कर सकते हैं, कलसी, लुबी, टेक्समो, किर्लोस्कर, और किर्लोस्कर के अलावा आप वरुणा, क्रॉम्पटन, मतलब काफ़ी सारी कंपनियां जो बढ़िया कंपनियां आपको अच्छी सर्विस और अच्छी क्वालिटी भी देती है। इस तरह से आप ये कंपनियां बाई, इन कंपनियों की मोटर बाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, लॉन्ग टाइम चलेगी, दस साल प्लस गारंटी ये चलेंगी मोटरें submersible, क्योंकि बढ़िया क्वालिटी बनाती हैं, बढ़िया इनका जो कस्टमर केयर की सर्विस है, बंदा घर पर आता है, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो फिट सही करके जाता है, बढ़िया सुविधा मिलती है। कलसी में हाँ आपको वारंटी नहीं मिलती, बाकी अदर में आपको वारंटी मिल जाती है। कलसी में इतना ही है कि आपको प्राइस कम मिल जाता है, बट आपकी ये क्वालिटी अच्छी रहती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है कलसी में, ठीक है। अब आप समझ पा रहे होंगे आपको कितने, ये आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, ये डिपेंड। अब मैं आपको कैसे कह दूं कि आपके दस बीघा ज़मीन है और आप पंद्रह एच पी की मोटर लगा रहे, ये डिपेंड ये भी करता है कि आप गहराई कितनी बढ़ा रहे हैं। अब ऐसा है, मान लीजिए आप ले रहे हैं पंद्रह एचपी की मोटर, ठीक है, ये आप डेढ़ सौ फुट पे लगा रहे हैं, डेढ़ सौ फुट पर आप लगा रहे हैं चार स्टेज का पंप, और ये चला रहे हैं, जितना पानी ये यहाँ पर देगी और यही पंद्रह एचपी की मोटर आप पाँच चार सौ फीट पे डाल देंगे और स्टेज बढ़ा देंगे तो उतना पानी नहीं मिलेगा, पानी जरूर कम होगा, क्योंकि मोटर पर लोड भी बढ़ता है ना दोस्तों, क्योंकि मोटर को उतना ज़्यादा पानी ऊपर उछालना है। तो ये ज़रूरी डिपेंड करता है कि गहराई कितनी है, गहराई के साथ पानी कितना चाहिए, वोल्टेज कितनी आ रही है, ये सब चीज़ कैलकुलेट करनी पड़ती है। अगर आपको फिर भी समझ नहीं आ रहा तो आप एक कमेंट कर सकते हैं जिसमें आप पूछ सकते हैं कि आपको कितनी आपकी गहराई है, पानी की रिक्वायरमेंट कितनी है, कितनी बीघा ज़मीन है, तो ये सारी चीज़ें आप मुझे बताएं, मैं आपको कमेंट के अंदर रिप्लाई कर दूंगा, कोशिश करूंगा आपके लिए वीडियो भी बना दूं। तो यही कुछ था आज के वीडियो में, किस तरह से एक सारा सिस्टम वर्क करता है। अलग अलग दो तरह के पंप आते हैं, कास्टिंग, एस एस, मोटर के मॉडल अलग अलग आते हैं, V four, V five, V six, sorry V four, V six, V eight.
सबसे ज़्यादा motor का जो मॉडल यूज होते हैं वो वी फोर भी होता है, जहाँ पर बहुत ही कम पानी होता है। वी सिक्स मीडियम में अच्छा यूज़ होता है, जिनकी ज़्यादा पानी जैसे पंजाब के एरिया में वहाँ वी एट ज़्यादा यूज होता है, या फिर जहाँ ज़्यादा पानी है धरती के अंदर वहाँ वी एट यूज़ करते हैं, अच्छा पानी निकालता है। ये प्रति घंटा भी अगर कहें ना तो आपको काफ़ी लाख से ऊपर पानी चला जाता है, लाख लीटर से ऊपर। तो यही चीज़ें होती हैं जो कि motor में डिपेंड करती है कि आपको चाहिए क्या। तो आशा करता हूँ आप मेरी वीडियो जो मैंने बनाई है आप इसका मतलब समझ पाए होंगे। बाकी अगर आपका कोई सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।